तो ऐसिस के बारे में होता किया है और एक्षॉल में बताने वालू praise करती है तो आज के वीडियो में बताने मारे में सबसे बद्स प्राइक पर देखेंस नाम सबसे बारे में आप infection में त horrific आपme firmly अप सकते हैं और डारेक्ट लिए आप चाहें तो अपने स्टोर में जाकर सर्च मार के इसको इसको स्टॉल कर सकते हैं तो आपको सिंपल ही करना क्या होगा अपने जाना है क्लेक्षी स्टोर में जाने का आपको यहां पर सर्च मार लेना यहां पर आप देखेंगे दोस्तों नीचे की तरफ अगर इसका description पढ़ेंगे तो यहां पर साफ साफ लिखा है night cases made to let now I work which application start the vibration and anews और नीचे आप देखेंगे आपको यहां पर लिखा हुआ है ringer mode, callers तो यह सब चीज़े आपको information मिल जाएगे, आपको इसको कर लेना है download, download करने के आपको इसको कर लेना है open जैसी आप open करेंगे तो by default यह बन रहता है तो आपको इसको on कर लेना, on करने का आप फायदा गया हुआ दोस्तों आप मैं इसको बहुत time से use कर रहा हूँ तो यह अभी अगर आपके mobile में अगर आप इसको install करके on करेंगे, तो अगर आप vibrate history में जाएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं दिखेगा, बट मेरे पास आप देखेंगे, यहाँ पर सारी history दिख रही है, और यह कब तक की दिखा रहा है, seven days के बाद यह delete कर देता है तो इसका काम क्या है, तो यहाँ पर काम यह करता है, कि आपके mobile में जो भी activities हो रही है, like vibrate आपके mobile को, तो सबसे पहला जो यहाँ पर vibrate history मतलब कि आपके mobile की जो vibration को कौन-कौन सी app use कर रही है, और कब-कब कितने second minute पे use कर रहा, तो आपको एक-एक चीज मिल जाएगी, like application that met vibration, आप यहाँ पर click करेंगे, तो यहाँ पर आपको बता देगा, android system ने आपके 7 minute पहले आपको vibrate करा था, आप देख रहा है, date, time, second तक आपको दिख रहा हो, जिस जिस एप ने आपके vibration को use करा है, तो आपको यहाँ पर सारी information मिल जाएगी, आप दिख रहे होंगे, एक- call mode history, कि कब कर आपके mobile में call आया, तो वो दिख जाएगा, और जो सबसे काम का feature, toast history मतलब कोई भी pop-up message जो भी आया हो, तो यहाँ पर दिख जाएगा, तो सबसे मुझे काम का जो यहाँ पर लगाए है, detected commercial मतलब की, show a list of application that display at after unlocking your phone, मतलब जब भी आपने mobile को unlock करा, उसकी जाएगा, किस-किस app ने आपको advertisement थी, like मुझे atel service की तरफ से बहुत बार pop-up message जो आपने देखा होगा आ जाते हैं, तो वो आए है, whatsapp की तरफ से कुछ आया होगा, message, message, तो यह आपको यहाँ पर सब दिख जाएगा, उसके बाद नीचे आएंगे, screen backup history, मतलब आपके mobile को off हुई, कब on हुई, तब आपको सब कुछ यहाँ पर दिखेगा, like, तीन मिनिट पहले मैंने अपने mobile को unlock करा है, by fingerprint आपको दिख रहा होगा, उससे तीन मिनिट पहले power की से मैंने उसको lock करा था, तो एक-एक चीज आपको information मिल जाएगी, किस से unlock करा है, कैसे off करा है, एक-ए आपकी mobile की setting change हुई, मतलब कि आप देखेंगे, आट और रोटेट, पांच मिनिट पहले मैंने आट और रोटेट को on करा था, फिर उसको portrait में कर दिया, do not disrupt को मैंने 9 मिनिट पहले मैंने अपने mobile का sound को off करा, तो मनलब एक-एक चीज आपको मिल जाएगी, आप last जाएगे, सा तो मुझे ही धी, एक setting के आपको information मिलेगी, उमीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी video पसंद आई होगी, तो thank you, दोस्तों मुझे मेरी video पसंद आई होगी, दोस्तों अगर आपको मेरी video पसंद आई होगी तो please like जारू करे, अगर आपको रगते हैं कुछ कम ये 또 मुझे दिसल फोलो करना भी ना भूले, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो थेंगी दोस्तों